उससे पहले ही हम विश्वस्त थे कि गरीब कल्यान से ले करके देश के सम्मान को बढ़ाने तक जो नरेंद्र मोधी जी ने पिछले 10 साल तक काम किया है देश एक बार फिर सम्मानिय नरेंद्र मोधी जी को प्रदानमंत्री बनाने और देश को विक्सित बनाने के संकल्प को सिद्ध करने के लिए प्रचल्ड बहुमत से बारतिय जन्ता पार्टी को विज़ाई करने वाली है देश के आम अवाम ने खुद इकटे होकर के अपनी तरफ से एक नारा बारतिय जन्ता पार्टी के लिए बारतिय जन्ता पार्टी के नेताओं को दिया और वो था अब की बार चार सो के पार और जब चार सो के पार के संकल्प को लेकर के हम चले ता मुझे लगता है कि एक्जिट पोल का अब कहना शायद देश में किसी भी ऐसा व्यक्ति जो जो देश की राजनीती को इमानदारी से समिक्षा करता उसके लिए प्रत्याशित नही तो एक्जिट पोल को रिकर अब जो नेताओं के वायान है वो भी निकल कर सामने आने लगे हैं पांचवां चरन होने वाला था उससमें एक नैरेटिव आया था और उसमें एक तारीक को क्या होगा दो तारीक को क्या होगा चार तारीक को क्या होगा पांच तारीक को क्या हो को शाम को वो एक्जेट पोल से भांगेंगे चार को नतीज़ा आएंगे पांच को इवियम पर ठीकरा पोड़ेंगे शे को जो है वो देश की जनता को दोज देंगे और साथ को घूमने के लिए विदेश जाएंगे यह तरह है उसी फार्वलाई से काम होगा तो देखे यह बैठक इसवक्त जो चल रही है भारती जनता पार्टी की जिसमें परफोर्मेंस को लेकर आंकलिन किया जो रहा है वहाँ पर सभी वर्ष्र निता भारती जनता पार्टी के इसवक्त मौजूद है से पी जोशी की अधेख्षुता में यह बैठक चल रही है और इसी बीच जो प्रतिक्रियाएं भी निकलकर सामने आ रही है क्योंकि बस पांच बजे एक्जिट पोल जो है आज हम आपको दिखाने जा रही है और एक्जिट पोल से पहले नेताओं की प्रतिक्रियाएं निक दिया था और 400 पार का नारा साकार भी किया है और साथ ही साथ उनका विपक्ष पर भी हमला देखने को मिला कहा कि विपक्ष रिजल्ट आने के बाद फिरार हो जाएगा और चरी आगे बढ़ते हैं अब जरबात मौसम की कर लेते हैं सीकर में मौसम का मजाज बदलने से अच्वारक बारश हो गई है जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है आपको बता दे फतेपोर मौसम के इंदर पर आज का अधिक्तम तापमान 12.5 डिग्री दर्च किया गया पिश्टे 15 दिन में ये पहला मौका है जब तापमान 45 डिग्री से नीचे आया है और कई जगा हलकी बारश होने की वज़े से लोगों को गर्मी से राहत मिली है जिले के पतेपोर और आसपास के इलाकों में बारश भी हुई है मौसम विभाग का कहना है कि अगले दो दिन पारश और आंधी की वज़र से तापमान में गिरावत होगी चलिए फिलाल इस बुलिचर में आज के लिए बस इतना ही आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए देश का नम्मो वन नियूस चैनल नमस्कार झाल झाल